किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D farming YouTube channel. मटर में फूल निकलते समय तीन गलतियां कभी मत करना। किसान भाइयों, मटर की फसल में जब फूल निकलना प्रारंभ होते हैं, इस समय कुछ ऐसी गलतियां हैं जो अधिकतर किसान भाई करते हैं, जिससे मटर का उत्पादन भी कम निकलता है। इस वीडियो में मैं आपको उन गलतियों को लेकर पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिनका आप अगर ध्यान रखते हैं तो आप मटर की खेती से बम्पर पैदावार ले सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए, जिससे हम आगे कोई नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, अधिकतर क्षेत्रों में मटर की फसल में फूल की स्टेज प्रारंभ हो चुकी है। वहीं कुछ पचेती बुआई जहां पर मटर की हुई थी, वहां की फसल भी जब 30 से 40 दिन के आसपास हो चुकी है। मटर की फसल में जब फूल निकलना शुरू होते हैं, इस समय किसी भी प्रकार से आपको मटर में यूरिया का प्रयोग नहीं करना चाहिए। पौधे में यूरिया की ज़रूरत वानस्पतिक स्टेज में होती है। मटर की ग्रोथ बढ़ाने के लिए किसान भाई मटर में यूरिया का प्रयोग करते हैं, लेकिन जब मटर में फूल निकलना शुरू हो जाते हैं, इस समय पौधे को किसी भी प्रकार से नाइट्रोजन की कोई ज़रूरत नहीं होती है। फूल निकलते समय आप यूरिया का प्रयोग ना करें। अगर आप इस समय यूरिया का प्रयोग कर देते हैं तो इससे पौधे की ग्रोथ बढ़ जाती है, जिससे फूलों का विकास अच्छे से नहीं होता है और फलियां भी कम आती है, क्योंकि पौधा अच्छे से ग्रोथ करने लग जाता है, जिससे फल फूलों का विकास अच्छे से नहीं होता है। तो पहली चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आपको यूरिया का सही समय पर प्रयोग करना है। इसके अलावा मटर में फूल निकलते समय आपको हेवी कीटनाशक का प्रयोग नहीं करना चाहिए। किसान भाइयों, मटर में छोटी छोटी इल्लियों का प्रकोप दिखाई देता है। अगर आपको लगता है कि आपकी फसल में छोटे छोटे इल्लियों या कीटों का प्रकोप नज़र आ रहा है, तो या तो आप मटर में फूल आने से पहले ही कीटनाशक का प्रयोग कर लें, या मटर में जब फलियां बनना शुरू हो जाती है उस समय आप कीटनाशक का प्रयोग करें। अगर आप मटर में फूल बन रहे हैं और उस समय हैवी कीटनाशकों का प्रयोग करते हैं तो इससे एक प्रकार से फसल को झटका लगता है, जिससे फसल की ग्रोथ एकदम से रुक जाती है। परागण की प्रक्रिया में रुकावट आती है, जिससे फूल अच्छे से नहीं बन पाते हैं, फूलों का विकास अच्छे से नहीं होता है, फलियां भी कम आती है और इससे हमारी पैदावार भी कम निकलती है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपकी फसल में अगर फूल आ चुके हैं और कीटों का प्रकोप नज़र आ रहा है तो या तो आप कीटनाशक का प्रयोग ना करें, और अगर आप करना चाहते हैं तो आप किसी हल्के कीटनाशक का प्रयोग करें। इसके बाद मटर की फसल में जब फूल निकलना शुरू होते हैं उस समय आप सिंचाई ना करें। खेत में अगर नमी हो जाएगी तो इससे फूल एक साथ नहीं निकल पाएंगे, धीरे धीरे फूल निकलेंगे, जिससे फूलों का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा। आपकी फसल में या तो फूल आने से पहले आप सिंचाई करें, या जब आधे खेत से ज़्यादा फूल निकल जाए उसके बाद आप मटर में सिंचाई करें, जिससे सभी पौधों पर एक साथ फूल भी निकलेंगे और फलियां भी एक साथ आएगी। तो इस बात का भी ध्यान रखिए, जिससे मटर की खेती से आप बम्पर उत्पादन ले सकते हैं। ये कुछ गलतियां थी जो अधिकतर किसान भाई करते हैं, जिससे मटर का उत्पादन भी कम निकलता है और उन्हें ज़्यादा मुनाफा भी नहीं मिल पाता है। तो अगर आप किसान हैं तो इन बातों का ध्यान ज़रूर रखिए, जिससे आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। उम्मीद है ये आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें। नई वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद। जय किसान।